नमस्कार, मैं हूँ कपिल और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS। स्वागत है आपका इस खास प्रोग्राम में जिसका नाम है सियासी संग्राम। अगर मायावती की बात करी जाए तो यूपी में बजट पेश किया गया और इस बजट पर भी वो निशाना साधती हुई नजर आई थी और ऐसे तमाम मुद्दे हैं जिस पर कहीं ना कहीं वो बीजेपी के खिलाफ भी नजर आती हैं और साथ ही AkhileshYadav पर निशाना भी साधती हैं। अब क्या ये माना जाए कि आने वाले चुनाव में वो congress के साथ जाती हुई नजर आ सकती हैं? ये बड़ा सवाल है, क्योंकि रायपुर की अगर बात करी जाए तो प्रियंका गांधी ने अधिवेशन में यह अपील की कि चुनाव में समय कम रह गया है और अगर मोदी सरकार को मात देनी है और खुद कहीं ना कहीं गठबंधन के जरिए ही सही सत्ता में आना है तो ऐसे में मोदी सरकार को मात देने के लिए तमाम चीजें जो है वो भूलनी होंगी और एक साथ आना पड़ेगा। इसको लेकर हमने देखा कि AkhileshYadav ने अपनी प्रतिक्रिया दी। तमिलनाडु के जो मुख्यमंत्री हैं उनके जन्मदिन पर एक ट्वीट किया और इस ट्वीट में मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ तमाम नेता जो है वो फोटोज में दिखाई दे रहे थे। अब इसके सियासी मायने अगर मा, आ, माना जाए तो ये शायद देखने को मिल सकता है कि आने वाले चुनाव में congress के साथ AkhileshYadav की समाजवादी पार्टी नजर आ सकती है, लेकिन मायावती क्या जो congress पार्टी है उनके साथ जाती हुई नजर आएंगी, ये बड़ा सवाल है। और इसी को लेकर हम चर्चा करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि क्या मायावती जो है वो आने वाले चुनाव में खास तौर पर बीजेपी के खिलाफ तमाम मुद्दों को उठाती हुई नजर आएंगी। तो पहला सवाल यही मैं करना चाहूंगा कि जिस तरीके से AkhileshYadav ने ट्वीट किया और इस ट्वीट में तमिलनाडु के मुख्यमंत्री को जन्मदिन की बधाई दी, जिसमें मल्लिकार्जुन खड़गे फोटो में शामिल थे, बिहार की राजनीति में जो तमाम नेता है वो भी शामिल थे और जम्मू कश्मीर की बात करी जाए तो वो भी शामिल थे। मायावती को लेकर यही सवाल रहेगा कि क्या वो प्रियंका गांधी के ऐलान के बाद, आह्वान के बाद साथ congress का देती हुई नजर आएंगी?
देखिए, इस बात को साफ तौर पे तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन मायावती कहीं ना कहीं सत्ता में एक बार फिर से वापसी करना चाहती है और उनका साफ तौर पे कहना है कि कुछ भी हो जाए मैं किसी भी पार्टी के साथ गठबंधन नहीं करूंगी। और एक तरफ यहाँ पर वो बीजेपी पर शुरुआत में हमला बोलती नजर आई थी, लेकिन अब हमला बोलती नजर नहीं आ रही, जिसको लेकर कयास से लग रही है कि ऐसा तो नहीं कि मायावती बीजेपी की तरफ रुख कर ले, ये भी बात यहाँ पर मानी जा रही है। आपने बात कही यहाँ पर कि प्रियंका गांधी जिस तरीके से AkhileshYadav को भी अपनी साइड करना चाहते हैं, मायावती को भी अपनी साइड करना चाहते हैं, वो इसलिए करना चाहते हैं क्योंकि ये कहा जाता है ना कि उत्तर प्रदेश से ही दिल्ली का रास्ता आता है, यही बात बार बार कही जाती है। तो देखा जाए यहाँ पर कि जितने भी यहाँ पर पिछड़े लोग हैं या फिर यहाँ पर दलित वर्ग है या फिर बाकी और लोग हैं, तो उनको अपनी साइड पे पूरी तरीके से congress पार्टी करना चाहते हैं और उसका साथ मायावती की वजह से मिल सकता है, इसलिए यहाँ पर ये बात कही जा रही है। लेकिन मायावती इस बात के लिए राजी होगी नहीं होगी, ये सवाल यहाँ पर बना हुआ है। लेकिन ये बात साफ तौर पर कही जा सकती है कि अगर मायावती congress का साथ देती है तो इससे पार्टी को जो यहाँ पर कहीं ना कहीं खत्म होती नजर आई थी बसपा, वो एक बार फिर से उसमें जान फूंकती हुई नजर आ सकती है।
बिल्कुल जान फूंकती हुई मायावती नजर आ सकती हैं, लेकिन यूपी की अगर सियासत की बात करी जाए तो 80 लोकसभा सीटें इनमें ज्यादातर सीटों पर जीत का दावा जो है वो AkhileshYadav कर रहे हैं। अब ऐसे में प्रियंका गांधी जो है वो जिस तरीके से रायपुर अधिवेशन में बोलती हुई नजर आई और AkhileshYadav ने भी उनका साथ दिया, मायावती को लेकर जिस तरीके से लगातार ये चर्चा चल रही थी कि वो किसी का समर्थन ना ही लेंगी, ना ही किसी को समर्थन देंगी, लेकिन राजनीति में देखा जाता है कि चुनाव से पहले तमाम बड़े फैसले नेता जो है वो लेते हैं और कई बार यू टर्न भी लेते हैं। तो ऐसे में जो तमाम मुद्दे बीजेपी के खिलाफ नजर आ रहे हैं, क्या मायावती जो है वो लगता है कि अखिलेश के साथ जो जिस तरह की वाद विवाद हुए थे, जो भी दूरियां थी, वो मिटाकर अब साथ नजर आएंगी?
देखिए, वही बात है कि अगर मायावती किसी के साथ आना चाहती है, नहीं आना चाहती, इसको लेकर यहाँ पर जब चुनाव नज़दीक आएंगे तब कहा जा सकता है। और सबसे पहली बात, उत्तर प्रदेश में भी नगर निकाय चुनाव होने, तो नगर निकाय चुनाव में भी किसी न किसी पार्टी को किसी न किसी के साथ की जरूरत है। तो अब यहाँ पर मायावती उसके लिए कदम उठाएगी नहीं उठाएगी, ये बड़ा सवाल है। अब देखिए कि बात रही AkhileshYadav की, तो नाराजगी का जो जो दौर है यहाँ पर वो लगातार देखने को मिल रहा है अखिलेश और मायावती के बीच में। अखिलेश एक बार को चाहते कि मायावती साथ है, लेकिन मायावती नहीं चाहते। जब मुलायम सिंह यादव नेताजी का निधन हुआ था तब भी यहाँ पर ट्वीट नहीं किया, वो पहुंची भी नहीं। और उसके बाद यहाँ पर जब चुनाव हुए तब उन्होंने कहीं ना कहीं सहानुभूति दिखाते हुए ये दिखाया कि उन्होंने चुनावों में उतारा नहीं। तो नॉर्मल सी बात है कि यहाँ पर मायावती शायद अंदरूनी तौर पर यहाँ पर AkhileshYadav का समर्थन कर रही है और योगी सरकार के खिलाफ कोई बड़े कदम उठाने की कोशिश कर रही है।
बिल्कुल, congress की अगर बात करी जाए तो प्रियंका गांधी ने भले ही ये कहा कि सब लोग एक साथ आए, इससे पहले भारत जोड़ो यात्रा के दौरान भी ये तमाम चीजें देखने को मिली थी जब मल्लिकार्जुन खड़गे ने तेईस विपक्षी दलों को बुलावा भेजा था और इस दौरान तमाम जो नेता हैं वो कन्नी काटते हुए नजर आए थे, दूरी बनाते हुए नजर आए थे। अब congress की अगर बात करी जाए तो हम बीजेपी में देखते हैं कि एक इंसान होता है जो गठबंधन को लेकर चर्चा करता है, गठबंधन जब तक हो नहीं जाता, लेकिन यहाँ पर मल्लिकार्जुन खड़गे अलग बयान देते हुए नजर आते हैं, राहुल गांधी अलग बोलते हैं, प्रियंका गांधी अलग बोलती हैं। तो विपक्ष को लेकर अगर बात करी जाए जो कहीं ना कहीं एक साथ लाने की कोशिश सबसे पहले congress ने ही शुरू की थी, तो congress के अंदर सबसे बड़ी दुविधा यह है कि एक इंसान कोई फैसला नहीं लेता, तमाम अलग-अलग फैसले जो है वो नेता जब लेते हैं तो तीन अलग-अलग नेता, तीन अलग-अलग फैसले, तो फिर आप समझ रहे हैं कि गठबंधन को लेकर जो है वो तमाम फैसले नहीं लिए जाते। क्या यह भी एक समस्या है जिसकी वजह से साथ नहीं आना गठबंधन?
देखिए, बिल्कुल माना जाएगा, क्योंकि यहाँ पर मल्लिकार्जुन खड़गे ने शुरुआत में ही अभी कुछ दिनों पहले उन्होंने बयान दिया था कि हमें गठबंधन की ज़रूरत है, हमें सारी पार्टियों के साथ की ज़रूरत है। उन्होंने ये कहा। उसके बाद सोनिया गांधी कहती कोई साथ आएगा तो ठीक है, नहीं आएगा तो भी ठीक है। यहाँ पर जयराम रमेश ने कहा कि हमें किसी पार्टी का साथ ही नहीं चाहिए। तो ये वही बात आ जाती है कि आपको कभी किसी का साथ चाहिए नहीं चाहिए। प्रियंका गांधी यहाँ पर संदेश भेज रही है, राहुल गांधी यहाँ पर किसी से कोई बात नहीं कर रहे हैं। भारत जोड़ो यात्रा उन्होंने अपनी पूरी कर ली, अब यहाँ पर 170 दिन बाद उन्होंने अपनी दाढ़ी कटवा ली, इसलिए वो सुर्खियों में है। वरना मुझे ऐसा कुछ यहाँ पर खास लग नहीं रहा कि राहुल गांधी सुर्खियों में रहे, ऐसा कुछ लग नहीं रहा है।
कोई न्यूज नहीं है।
तो बात रही यहाँ पर बाकी पार्टियों के साथ की, तो अलग अलग नेता अलग अलग चीज़ें अपनी रखते, बातें अपनी रखते, लेकिन आपको यहाँ पर बैठक करनी चाहिए, आपको यहाँ पर ये जानना चाहिए कि आखिरकार हमारी पार्टी में ऐसी कौन सी कमियां रह गई है, हमने किसको यहाँ पर इंपॉर्टेंस नहीं दी जिसकी वजह से वो हमारा साथ छोड़ देते हैं, कौन सी ऐसी बातें हैं जिन पर हमें ध्यान देना चाहिए और कौन सी ऐसी पार्टियाँ हैं जिनसे हमें खुद से मुलाकात करनी चाहिए उन लोगों से और उनको अपना साथ देने साथ देने के लिए कहना चाहिए और किस बड़ी वजह पर। तो ये सारे यहाँ पर कहीं ना कहीं पॉइंट्स हैं जिन पर काम करने की ज़रूरत है congress पार्टी को, वरना कहीं ना कहीं congress पार्टी यहाँ पर जिस तरीके से एक बार उभरी है भारत जोड़ो यात्रा की वजह से, वापस से कहीं ना कहीं ऐसा ना हो कि ठंडे बस्ते में जाती नजर आए।
बिल्कुल, एक और सवाल यहाँ पर यह रहेगा कि अगर विधानसभा की बात करी जाए तो सिर्फ AkhileshYadav विपक्ष के तौर पर वो भूमिका निभा रहे हैं जो कहीं ना कहीं मायावती के साथ तमाम और नेताओं को भी यूपी की विधानसभा में होना चाहिए था। हालाँकि ऐसा फिलहाल नहीं है, लेकिन क्या ये माना जाए कि मायावती जिस तरीके से यूपी की सियासत यूपी की सियासत में कहीं नजर नहीं आ रही हैं और राहुल गांधी की अगर बात करी जाए, congress की बात करी जाए तो तीस साल पहले माना जाता है कि ये जो दौर था congress का वो तीस साल पहले नजर आता है। फिलहाल अगर बात करी जाए तो क्या AkhileshYadav का साथ लेकर ये दोनों ही पार्टियाँ फायदा उठाना चाहती, क्योंकि मायावती भले ये कह रही हूं कि मैं साथ नहीं लूँगी या फिर साथ नहीं दूँगी, लेकिन खास तौर पर congress अब ये चाह रही है कि AkhileshYadav के जरिए यूपी की सियासत में उतरा जाए, तो क्या ये सही है?
अगर ये तीनों पार्टियां जुड़ती है तो कहीं ना कहीं तब माना जा सकता है कि शायद योगी सरकार के खिलाफ कोई बड़ा मोर्चा खोलते नजर आए, वरना ये तीनों अलग-अलग होके कुछ खास नहीं कर पाएगी। और यहाँ पर आप देखिए कि ममता बनर्जी, जो मायावती है, उन्होंने तो साफ तौर पे ये कह दिया था यहाँ पर कि मेरे जो यहाँ पर भतीजे हैं अभिषेक आनंद, उन्हें आगे करना चाहूँगी, अपनी पार्टी की कमान उन्हें सौंपना चाहूँगी, ये बात यहाँ पर कह दी गई और राहुल गांधी के खिलाफ यहाँ पर खड़ा करना चाहूँगी, इतनी बड़ी बात उन्होंने कह दी। तो कहीं ना कहीं यहाँ पर अगर राहुल गांधी खुद से बात करते हैं, मुलाकात करते हैं और साथ देने की बात करते हैं, लेने की बात करते हैं, तो शायद कुछ भला हो सकता है उत्तर प्रदेश में इन तीनों पार्टियों का मिलकर, वरना कहीं ना कहीं ये तीनों अलग-अलग इसी तरीके से बिखरी रही। तो जिस तरीके से हमने पिछले पिछले साल हमने देखा था कि जब congress पार्टी उतरी थी मैदान में, लड़की हूँ लड़ सकती हूँ का नारा लगाया था प्रियंका गांधी ने, महज एक सीट पर पार्टी सिमट गई थी, तो कुछ ऐसा ही हाल होता हुआ नजर आया 2024 में।
एक और सवाल रहेगा, जिस तरीके से युवाओं पर बीजेपी भी ध्यान दे रही है, हालाँकि कई बार ऐसा देखने को मिलता है कि युवाओं की बात तो होती है लेकिन युवा उसमें शामिल नहीं होते। राजस्थान में भी इस तरह की बात हो रही थी कि जो 50 साल से कम के युवा हैं उन्हें मौका दिया जाएगा, लेकिन सब जानते हैं कि उसकी हकीकत आखिर में है क्या। मायावती की अगर बात करी जाए तो उन्होंने भी ये दाव खेला है और कहा जा रहा है कि पचास प्रतिशत जो टिकट है वो युवाओं को दिए जाएंगे। तो क्या युवाओं को जिस तरीके से दावेदारी की जा रही है पचास प्रतिशत, चालीस प्रतिशत, इससे जीत हासिल हो सकती है, कुछ फायदा होगा?
देखिए, फ़ायदा ज़रूर होगा क्योंकि युवाओं को अगर आप आगे करेंगे तो एक नई सोच आएगी पार्टी में, एक नया आइडिया क्रिएट होगा कि हम क्या किन-किन मुद्दों पर बात कर सकते हैं, क्या-क्या नए काम कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पर अगर पुरानी सोच को ही आप कंटिन्यू रखते रहे तो जनता इस चीज़ से परेशान होगी, नॉर्मल सी बात है। अब आप देखिए कि congress की तरफ मल्लिकार्जुन खड़गे को भले ही उन्होंने अध्यक्ष बना दिया, लेकिन अगर शायद यही मौका किसी युवा को मिलता तो एक नई सोच के साथ पार्टी आगे बढ़ती, लेकिन वही पुराने ख्यालों के साथ पार्टी को आगे किया जा रहा है, तो इसलिए पार्टी पिछड़ती हुई नजर आ सकते हैं यहाँ पर। तो मायावती ने जो कदम उठाया वो बहुत बेहतर है। नगर निकाय के चुनावों में सारी जगहों पे से सारे युवाओं को उतारा जाएगा, ये उन्होंने फैसला सही लिया, तो इससे कहीं ना कहीं फायदा मायावती को होगा।
मायावती को फायदा होगा, लेकिन अगर उनके पार्टी की बात करी जाए तो वहां पर तमाम बड़े नेताओं की मौजूदगी अब नजर नहीं आती है, तो इसको लेकर आप क्या कहना चाहेंगी? क्योंकि अगर बड़े तमाम कद्दावर नेता नहीं होंगे, एक छोटा सा जवाब, तो उससे तो नुकसान ही होगा पार्टी को।
देखिए, नुकसान ज़रूर होगा, लेकिन आप ये देखिए ना कि अगर चार अनुभवी नेता चल रहे हैं साथ में तो 40 नए नए युवा नेता भी चलने चाहिए, क्योंकि वो चार जो पुराने नेता है वो चा, चालीस लोगों को एक नई सोच के साथ आगे बढ़ने की कोशिश, यहाँ पर पुराने अपनी चीज़ें बताएंगे, उन्हें एक्सपीरियंस बताएंगे, अनुभव बताएंगे, वो उन चीज़ों को सोच के एक नई सोच के साथ आगे बढ़ेंगे, तो कहीं ना कहीं इसका फ़ायदा पुराने लोगों को भी होगा, नए लोगों को होगा, और जब इन लोगों को होगा तो पूरी पार्टी को होगा और मायावती को भी होगा। तो नॉर्मल सी बात है कि यहाँ पर उत्तर प्रदेश में फिर मायावती कुछ अच्छा कमाल कर सकती है।
बिल्कुल, तो युवाओं के साथ अनुभव को तरजीह मायावती दे रही हैं। हालांकि ये देखना होगा कि प्रियंका गांधी ने जो मुहिम शुरू की है अब उसमें AkhileshYadav कहीं ना कहीं साथ देते हुए नजर आ रहे हैं। हालांकि ऑफिशियल ऐलान अभी नहीं हुआ है और मायावती किस तरीके से इस गठबंधन का हिस्सा बनेंगी या नहीं, इसी के साथ छोड़े जा रहे हैं। कमेंट करके अपनी राय प्रतिक्रिया जरूर बताएगा। फिलहाल Next9news में इतना ही। नमस्कार।